Hello everyone, welcome to my channel. आज की वीडियो में मैं आपको इस top ki cutting और स्टिचिंग करना बताऊंगी। इस top को बनाने के लिए मैंने डेढ़ मीटर कपड़ा लिया है। तो डेढ़ मीटर कपड़े को हमने इस तरह से रखा है। देखिए ये लेंथ है कपड़े की, यानी कि कपड़े की लंबाई है डेढ़ मीटर, और ये कपड़े की चौड़ाई है, यानी कि कपड़े की अर्ज वाली साइड है, और कपड़े की चौड़ाई वाली साइड से ही हमने इसे दो फोल्ड में रखा हुआ है। देखिए ये ओपन साइड है यहाँ पे और ये हमारी फोल्डेड साइड है। तो देखिए कपड़े की चौड़ाई वाली साइड में हमने एक फोल्ड करते हुए रखा है कपड़े को, और अब यहाँ फोल्डेड वाली साइड से हम एक फोल्ड और कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से। और अब हमारा कपड़ा चार फोल्ड में रखा है, दो फोल्डेड साइड है और ये दो ओपन साइड है। देखिए और यहाँ पे ये चारों साइड फोल्डेड है। अब हमें यहाँ पे सबसे पहले ऊपर से हाफ इंच पे एक निशान लगा के इसे सीधी लाइन से ज्वाइन कर लेना है। ये देखिए इस तरह से। अब हम इस निशान से नीचे को top की लेंथ के लिए निशान लगाएंगे। तो मेरे मेज़रमेंट में top की फुल लेंथ है 23 इंच, यानी कि 23 इंच, और 23 में से मैं 10 इंच माइनस कर लूँगी क्योंकि 10 इंच की हमारे नीचे से फ्रिल लगेंगी, तो आएगा 13 इंच। तो 13 में हम हाफ इंच प्लस कर लेंगे मार्जिन के लिए, जो कि हमारा सिलाई में जाएगा, तो आएगा 13.5 इंच। तो यहाँ पे हमें 13.5 इंच पे एक निशान लगाना है पूरे में। ये देखिए 13.5 इंच पे इस तरह से पूरे में निशान लगा के इसे सीधी लाइन से ज्वाइन कर लेंगे। तो अब हमें इसे यहाँ पे कट कर लेना है। इसमें हम बॉडीज पार्ट के लिए निशान लगाएंगे और फ्रिल के लिए मैं बाद में कपड़ा कट करूँगी। तो इसे कट कर लेते हैं। तो ये देखिए हमने यहाँ पे इसे कट कर लिया है और अब बचे हुए कपड़े को हम साइड कर लेंगे। और अब हमें यहाँ पे इसमें बॉडीज पार्ट के लिए निशान लगाने हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे शोल्डर के लिए निशान लगाएंगे। तो जितना भी आपके मेज़रमेंट में शोल्डर है आप उसका हाफ कर लें। जैसे मेरे मेज़रमेंट में शोल्डर है तेरह इंच, तो तेरह का मैंने हाफ किया तो आया साढ़े छः इंच। तो यहाँ पे मैं साढ़े छः इंच पे एक निशान लगाऊंगी, देखिए इस तरह से। और अब इस निशान से नीचे को हमें आर्म होल के लिए निशान लगाना है। तो आर्म होल भी मेरे मेज़रमेंट में है साढ़े छः इंच, तो साढ़े छः इंच तक हमें इस तरह से एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है। तो ये देखिए हमने यहाँ पे साढ़े छः इंच पे एक निशान लगा लिया है आर्म होल के लिए। और अब हम यहाँ पे राउंड चेस्ट के लिए निशान लगाएंगे। तो मेरे मेज़रमेंट में राउंड चेस्ट है थर्टी टू इंच और थर्टी टू को हम चार से डिवाइड करेंगे, यानी कि चार से भाग देंगे तो आएगा आठ इंच। तो यहाँ पे मैं आठ इंच पे एक निशान लगा लूँगी, देखिए इस तरह से। अब हम यहाँ पे कमर के लिए निशान लगाएंगे। तो मेरे मेज़रमेंट में कमर है अट्ठाईस इंच और अट्ठाईस को हम चार से डिवाइड करेंगे, यानी कि चार से भाग देंगे तो आएगा सेवन इंच। और सेवन में मैं यहाँ पे हाफ इंच प्लस कर लूँगी क्योंकि कमर में मुझे थोड़ा सा लूज़ चाहिए। तो यहाँ पे मैं रखूँगी सेवन पॉइंट फाइव इंच। तो इस तरह से हमें यहाँ पे सेवन पॉइंट फाइव इंच पे एक निशान लगा लेना है।
और अब इन दोनों पॉइंट्स को इस तरह से सीधी लाइन से जॉइन कर लेंगे। और अब हमें यहाँ पे बैक आर्म होल का शेप देना है। और अब हमें यहाँ पे मार्जिन के लिए निशान लगाना है साइड से। तो यहाँ पे मैं डेढ़ इंच का मार्जिन ले रही हूँ। तो इस तरह से हमें डेढ़ इंच पे एक निशान लगाना है। और यहाँ कमर में भी हम डेढ़ इंच पे इस तरह से एक निशान लगाएंगे और दोनों मार्जिन वाले पॉइंट्स को इस तरह से स्केल से मिला लेना है। ये देखिए इस तरह से। और अब हमें यहाँ पे फ्रंट आर्म होल का भी शेप दे देना है। तो ये देखिए हमने यहाँ पे फ्रंट आर्म होल का भी शेप दे दिया है। तो अब हमें यहाँ पे नेक विड्थ के लिए निशान लगाना है। तो नेक विड्थ मैं यहाँ पे ले रही हूँ 2.75 इंच। तो इस तरह से हमें 2.75 इंच पे एक निशान लगाना है। और अब जो ये आर्म होल वाली लाइन है यहाँ पे हमें हाफ इंच नीचे को एक निशान लगाना है, देखिए इस तरह से। और इस निशान को हमें यहाँ पे नेक विड्थ वाले निशान से इस तरह से स्केल से जॉइन कर लेना है। ये देखिए इस तरह से। और कट करते टाइम हम यहाँ पे हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए ही कट करेंगे। तो इसकी मार्किंग पूरी कंप्लीट हो गई है देखिए। और यहाँ पे फ्रंट और बैक दोनों आर्म होल भी हमने ड्रॉ कर लिए हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे बैक आर्म होल को कट करेंगे, उसके बाद हमें फ्रंट आर्म होल कट करना है। वो किस तरह से वो मैं आपको आगे बताऊंगी। और नेक के लिए हमने इसमें निशान नहीं लगाया है, वो भी हम बाद में लगाएंगे। तो अब हम इसे यहाँ पे कट कर लेते हैं। तो ये देखिए हमने यहाँ पे इसे कट कर लिया है। और अब हम इसमें से बैक पार्ट को निकाल लेंगे। इस तरह से ओपन करते हुए बैक पार्ट को हमें निकाल लेना है देखिए। और फ्रंट वाले पार्ट को हम इसी तरह से रख लेंगे बिल्कुल मिलाते हुए। और अब हमने यहाँ पे जो फ्रंट आर्म होल का शेप दिया है इसे भी हम कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से। और अब मैं इसका नेक कट करूँगी, तो इसे हमें यहाँ पे इस तरह से रख लेना है। अब हमने यहाँ पे नेक विड्थ के लिए निशान लगाया है देखिए 2.75 इंच पे। तो ये हमारा फ्रंट वाला पार्ट है और फ्रंट वाले पार्ट में हम नेक की डीपनेस रख रहे हैं 6 इंच। तो यहाँ पे मैं 6 इंच पे इस तरह से एक निशान लगाऊंगी और इस निशान से हमें आगे को एक निशान लगाना है 2.75 इंच पे। इस तरह से निशान लगाते हुए एक लाइन ड्रॉ कर लेनी है। और अब हमें यहाँ पे इस पॉइंट को यहाँ ऊपर सीधी लाइन से ज्वाइन कर लेना है देखिए इस तरह से। और अब हमें यहाँ पे नेक का शेप देना है, तो मैं यहाँ पे राउंड शेप दे रही हूँ। तो इस तरह से हम इसमें राउंड शेप दे देंगे।
ये देखिए इस तरह से। और अब हम इसे यहाँ पे कट कर लेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पे इसे कट कर लिया है। अब हम सेम इसी तरह से बैक पार्ट में भी नेक के लिए निशान लगाएंगे। तो ये हमारा बैक पार्ट है। यहाँ पे नेक विड्थ हम लेंगे 2.75 इंच और बैक पार्ट की नेक की डीपनेस मैं यहाँ पे ले रही हूँ 5 इंच। तो हमें यहाँ पे इस तरह से 5 इंच पे नीचे को एक निशान लगाना है नेक की डीपनेस के लिए। और इस निशान से आगे को हमें यहाँ पे 2.75 इंच पे एक निशान लगाना है और इस तरह से एक सीधी लाइन ज्वाइन कर लेनी है। अब यहाँ ऊपर भी हमें इस तरह से एक सीधी लाइन से इसे ज्वाइन कर लेना है और यहाँ पे भी हम नेक का शेप दे देंगे। तो मैं यहाँ पे राउंड शेप ही दे रही हूँ बैक पार्ट में भी। तो इस तरह से हम इसमें राउंड शेप दे देंगे। तो ये देखिए हमने यहाँ पे इसमें राउंड शेप दे दी है। अब हम इसे कट कर लेंगे। ये देखिए इस तरह से। तो देखिए अब हमने यहाँ पे फ्रंट और बैक दोनों पार्ट की कटिंग कर ली है। अब हम इसमें स्लीव्स की कटिंग करेंगे। तो स्लीव्स बनाने के लिए हमने कपड़े को चार फोल्ड में रखा हुआ है, जैसे हमने स्टार्टिंग में रखा हुआ था। दो फोल्डेड साइड है और दो ओपन साइड है देखिए, और यहाँ से हमारी चारों साइड फोल्डेड है। तो स्लीव्स कट करने के लिए सबसे पहले हम स्लीव्स की फुल लेंथ के लिए निशान लगाएंगे। तो मेरे मेज़रमेंट में स्लीव्स की फुल लेंथ है 16 इंच और 16 में से मैं 6 इंच माइनस कर लूँगी, यानी कि 16 में से हम 6 इंच घटा लेंगे, क्योंकि 6 इंच की मैं यहाँ पे फ्रिल लगाऊंगी स्लीव्स में, तो आएगा 10 इंच। और 10 इंच में मैं 1 इंच प्लस करूँगी मार्जिन के लिए। हाफ इंच हमारा ऊपर से सिलाई में जाएगा और हाफ इंच नीचे से सिलाई में जाएगा। तो यहाँ पे मैं 11 इंच यानी कि 11 इंच पे एक निशान लगाऊंगी और इस तरह से पूरे में ग्यारह ग्यारह इंच पे एक निशान लगा के इसे कट कर लेंगे।
तो देखिए हमने पूरे में 11 इंच पे एक निशान लगा के इसे कट कर लिया है।
तो ये कपड़ा हमने चार फोल्ड में रखा हुआ है और अब हम इसमें बेसिक स्लीव्स कट कर लेंगे। देखिए मैंने यहाँ पे बेसिक स्लीव्स कट कर ली हैं। तो अब जो हमारा ये top पार्ट है इसमें हमें नीचे से फ्रिल लगानी है। तो फ्रिल लगाने के लिए हम कपड़ा कट करेंगे। तो ये जो हमारा कपड़ा है ये मैंने यहाँ पे दो फोल्ड में रखा हुआ है देखिए। तो आपको ध्यान होगा मैंने स्टार्टिंग में बताया था top की फुल लेंथ है 23 इंच यानी कि 23 इंच, और 23 में मैंने 10 इंच माइनस किया था क्योंकि 10 इंच की हमें यहाँ पे फ्रिल लगानी है। तो हमने यहाँ पे 13 इंच का बॉडीज पार्ट कट किया है, उसमें हाफ इंच हमने प्लस किया था मार्जिन के लिए और 10 इंच की हमें फ्रिल कट करनी है। तो अब हमें यहाँ पे इस कपड़े में 10 इंच पे इस तरह से एक निशान लगाना है और पूरे में 10 इंच पे एक निशान लगाते हुए इसे कट कर लेना है।
तो देखिए हमने यहाँ पे फ्रंट वाले पार्ट के लिए एक पीस कट कर लिया है और इसकी लेंथ हमने यहाँ पे 10 इंच रखी है और इसमें अब हम यहाँ पे फ्रिल बनाएंगे और सेम इसी तरह का हम एक पीस और कट कर लेंगे बैक पार्ट के लिए। तो देखिए हमने सेम इसी तरह का एक पीस और कट कर लिया है बैक पार्ट के लिए, ये देखिए। और अब हम इसमें फ्रिल बनाएंगे और आपको ध्यान होगा मैंने यहाँ पे स्लीव्स की फुल लेंथ में से सिक्स इंच माइनस किया था क्योंकि सिक्स इंच की हमें यहाँ पे स्लीव्स में फ्रिल लगानी है।
तो सिक्स इंच की हम यहाँ पे फ्रिल कट करेंगे।
तो फ्रिल की लेंथ हम यहाँ पे रखेंगे छः इंच क्योंकि हमने स्लीव्स की फुल लेंथ में से छः इंच माइनस किया था। तो इस तरह से हमें पूरे में छः इंच पे एक निशान लगाना है और इसे सीधी लाइन से ज्वाइन करके इसे हम कट कर लेंगे। और सेम इसी तरह का हम एक पीस और कट करेंगे दूसरी स्लीव्स के लिए। और अगर आप इसमें कम गैदर्स देना चाहते हैं यानी कि कम चुन्नटें देना चाहते हैं तो आप इसकी जो चौड़ाई है वो आप कम भी कर सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे दोनों स्लीव्स के लिए ये फ्रिल कट कर लिए हैं। तो अब हम यहाँ पे नेक बनाएंगे। तो नेक बनाने के लिए हमने ये फ्यूजिंग पेपर लिया हुआ है, ये फोल्डेड साइड है इसकी और ये ओपन साइड है। हमने इसे एक फोल्ड करके रखा हुआ है देखिए। और अब हम यहाँ पे इसके ऊपर से इस तरह से अपना फ्रंट वाला पार्ट रखेंगे और ये फोल्डेड साइड से मिलाते हुए हमें इस तरह से रखना है। और अब हम यहाँ पे नेक को ट्रेस कर लेंगे।
तो देखिए मैंने यहाँ पे इसे ट्रेस कर लिया है और अब हम यहाँ पे अपने बॉडीज पार्ट को हटा लेंगे। और अब जो ये नेक का शेप है देखिए, इस निशान से आगे को हमें दो इंच पे पूरे में एक निशान लगाना है और उसमें भी हमें यहाँ पे नेक का शेप ही देना है देखिए इस तरह से। तो ये देखिए हमने यहाँ पे इसे पूरा मिला लिया है और अब हम इसे यहाँ पे कट कर लेंगे इसी शेप पे। तो ये देखिए हमने यहाँ पे नेक कट कर लिया है। सेम इसी तरह से हम बैक पार्ट का नेक भी कट कर लेंगे। तो फ्रंट और बैक दोनों पार्ट के नेक की कटिंग हमने यहाँ पे फ्यूजिंग पेपर पे कर ली है और इसमें हमने यहाँ पे फैब्रिक भी पेस्ट कर लिया है देखिए एक साइड से, जो कि हमने वाइट कलर का ही किया है और इसमें ये साफ से दिख नहीं रहा है।
तो ये हमारा फ्रंट वाला पार्ट है और कपड़े की सीधी साइड है और ये कपड़े की रॉन्ग साइड है। तो कपड़े की सीधी साइड के ऊपर ही हमें यहाँ पे नेक को रखना है, जो हमने यहाँ पे फ्यूजिंग पेपर पे नेक कट किया है। तो किस तरह से रखना है वो मैं आपको बताती हूँ देखिए। तो देखिए हमने यहाँ पे जो ये नेक कट किया है ये हमारा फैब्रिक वाला साइड है, यानी कि जहाँ पे हमने कपड़ा पेस्ट किया है ये वो साइड है और इसे हम इस तरह से रखेंगे। देखिए कपड़े के ऊपर ही हमें रखना है और जो फ्यूजिंग वाला पार्ट है वो ऊपर साइड रहेगा। ये फ्यूजिंग वाला पार्ट है ये ऊपर साइड रहेगा और यहाँ पे हमने इस साइड कपड़ा पेस्ट किया हुआ है तो ये हमारा फ्रंट वाले पार्ट के ऊपर ही रहेगा देखिए इस तरह से। अब हमें यहाँ पे एक सिलाई लगानी है और साइड से इसे एक फोल्ड करते हुए इसमें भी हमें पूरे में सिलाई लगा लेनी है। चलिए मैं आपको मशीन में लगा के दिखाती हूँ।
तो देखिए ये हमारा कपड़े का फ्रंट वाला पार्ट है और कपड़े की सीधी साइड है। तो कपड़े की सीधी साइड के ऊपर हमें यहाँ पे जिस साइड हमने कपड़ा पेस्ट किया है उस साइड को रखना है और जो फ्यूजिंग वाला पार्ट है वो ऊपर साइड रहेगा देखिए। तो इस तरह से यहाँ पे पूरे में एक सिलाई लगा लेनी है। तो यहाँ नेक में हमने पूरे में सिलाई लगा ली है देखिए। और अब जो ये पट्टी हमने लगाई है इसको हमें इस तरह से ओपन करके रखना है देखिए। और यहाँ साइड से एक फोल्ड करते हुए इसमें भी हमें यहाँ पे फाइव नंबर पे एक पूरे में सिलाई लगा लेनी है। तो इसमें हमने पूरे में सिलाई रख ली है देखिए। अब यहाँ पे नेक में जो हमने सिलाई रखी है पूरे नेक में हमें छोटे छोटे कट लगाने हैं। इस तरह से पूरे में कट लगाने के बाद हमें यहाँ पे इस पट्टी को इस तरह से ओपन करना है और यहाँ ऊपर से टॉप स्टिच रखनी है पूरे में। ये देखिए मैंने पूरे में टॉप स्टिच रख ली है और सेम इसी तरह से हम बैक पार्ट में भी रख लेंगे। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे इसमें टॉप स्टिच रखते हुए इसे रॉन्ग साइड को टर्न कर लिया है और इसमें अब हम यहाँ पे हेमिंग कर लेंगे।
और अब हमें यहाँ पे इसके बॉटम पार्ट में फ्रिल लगानी है। तो फ्रिल लगाने के लिए हमने ऑलरेडी एक पीस कट किया हुआ है देखिए, और इसकी लेंथ हमने यहाँ पे दस इंच रखी है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इसमें किसी भी एक साइड से देखिए, किसी भी एक साइड से एक फोल्ड करते हुए यहाँ पे इसमें डबल फोल्ड करना है और पूरे में एक सिलाई रख लेनी है। और एक साइड से यहाँ पे फाइव नंबर पे एक सिलाई रखते हुए इसमें हमें गैदर्स देने हैं। तो वो मैं आपको बाद में बताऊंगी किस तरह से हमें गैदर्स देने हैं। पहले हम एक साइड से इसमें पूरे में डबल फोल्ड करके सिलाई रख लेते हैं। तो देखिए हमने यहाँ पे इसमें एक साइड से डबल फोल्ड करके सिलाई रख ली है और एक साइड से हमने यहाँ पे फाइव नंबर पे एक सिलाई रख ली है। अब हमें इसमें गैदर्स देने हैं। तो यहाँ पे साइड से एक थ्रेड को इस तरह से खींचना है देखिए, और इस तरह से खींचते हुए हमें इसमें पूरे में गैदर्स दे देने हैं। तो देखिए मैंने इसमें यहाँ पे गैदर्स दे दिए हैं और इसमें हमें दोनों साइड से एक से डेढ़ इंच छोड़ते हुए ही यहाँ पे गैदर्स देने हैं। तो ये जो गैदर्स हैं ये हमारे top पार्ट के बराबर ही आनी चाहिए देखिए। तो इस तरह से हम इसे मेज़र कर लेंगे। तो ये देखिए ये हमारे इसके बिल्कुल बराबर ही आ रही है। तो अब मैं आपको बताती हूँ इसे हमें किस तरह से अटैच करना है। और स्लीव्स में फ्रिल लगाने के लिए जो हमने यहाँ पे कपड़ा कट किया है इसमें भी हमें सेम इसी तरह से फ्रिल बना लेनी है। तो अब हम फ्रिल में बॉडीज पार्ट को अटैच करेंगे। तो ये कपड़े की सीधी साइड है और ये कपड़े की रॉन्ग साइड है। तो कपड़े की सीधी साइड के ऊपर हम अपना top पार्ट रखेंगे, यानी कि बॉडीज पार्ट रखेंगे देखिए इस तरह से।
ये top की रॉन्ग साइड है और ये राइट साइड है कपड़े की, तो दोनों की राइट साइड एक दूसरे की ओर फेस करते हुए ही हमें रखनी है। देखिए इस तरह से बिल्कुल मिलाते हुए और इस तरह से रखते हुए हमें इसमें सिलाई रख लेनी है। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसमें सिलाई लगा ली है और अब हम इसे इस तरह से ओपन कर लेंगे। तो हमने यहाँ पे फ्रंट वाले पार्ट में फ्रिल अटैच कर लिए हैं और सेम इसी तरह से हमने बैक पार्ट भी रेडी कर लिया है। देखिए अब हम इसके शोल्डर अटैच करेंगे। तो ये हमारे फ्रंट वाले कपड़े की राइट साइड है और ये कपड़े की रॉन्ग साइड है। देखिए तो कपड़े की राइट साइड के ऊपर से हमें यहाँ पे बैक पार्ट को रखना है। ये देखिए इस तरह से। तो ये रॉन्ग साइड है कपड़े की और ये राइट साइड है। देखिए तो इस तरह से हमें इसे बिल्कुल मिलाते हुए रखना है। तो ये देखिए ये रॉन्ग साइड है और ये राइट साइड है और ये भी राइट साइड है कपड़े की। तो दोनों की राइट साइड एक दूसरे की ओर फेस करते हुए हमें इस तरह से रखनी है और इसके शोल्डर अटैच कर लेने हैं और साइड से भी हम इसमें सिलाई लगा लेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे इसके शोल्डर भी अटैच कर लिए हैं और यहाँ साइड से भी इसमें सिलाई लगा ली है और गले में भी हमने यहाँ पे पूरे में हेमिंग कर ली है, यानी कि तुरपन पूरे में कर ली है। अब हम इसके स्लीव्स रेडी करेंगे। तो देखिए ये हमारे यहाँ पे एक स्लीव है और इसमें हमें फ्रिल अटैच करनी है। तो ये देखिए हमने यहाँ पे फ्रिल तो बना ली है और अब हम यहाँ पे इसके बॉटम पार्ट में इसको अटैच करेंगे। तो पहले हम इसे मेज़र कर लेते हैं। तो ये बिल्कुल बराबर आ रही है। तो अब हमें इसको अटैच कर लेना है इसमें। तो देखिए ये फ्रिल की राइट साइड है और राइट साइड के ऊपर से ही हमें यहाँ पे इस तरह से स्लीव्स को रखना है। देखिए ये रॉन्ग साइड है स्लीव्स की, ये राइट साइड है। तो दोनों के कपड़े की राइट साइड एक दूसरे की ओर फेस करते हुए हमें इस तरह से बिल्कुल मिलाते हुए रखना है और यहाँ पे इस तरह से एक सिलाई लगा के इसे अटैच कर लेना है। तो ये देखिए हमने इसे अटैच कर लिया है। अब हमें स्लीव्स को इस तरह से एक फोल्ड करके इसमें साइड से भी एक सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए यहाँ पे स्लीव्स बन के बिल्कुल रेडी हैं और अब हम इसे अपने top पार्ट में अटैच कर लेंगे। तो स्लीव्स हमने इसमें अटैच कर ली हैं और ये top बन के बिल्कुल रेडी है। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा। Thanks for watching.